अस्सलामुअलैकुम। इस दुआ के साथ कि आप सब बखैरियत हों, अल्लाह की ख़ास रहमतें, बरकतें और अनायतें आप सब पर मेहरबान हों। मेरी दिली दुआएं और नेक तमन्नाएं आप सब सुनने वालों के साथ हैं। टीमू से जो शॉपिंग कर रहे हैं उसको इस्तेमाल करके भी देख रहे हैं आ, कि ये सही है भी कि नहीं है। तो ये पाइनएप्पल कटर है, ये यूज़फुल है आ, क्योंकि थोड़ा बड़े साइज़ का है, पाइनएप्पल बड़े साइज़ का हो तो थोड़ा नीटली इसके कट आएंगे। वैसे ये यूज़फुल है और मेरा ख्याल है ये हमने आखिरी शॉपिंग कर ली है, अब हम टीमू से कोई भी चीज़ नहीं मंगवाएंगे। मजाक मजाक में हमने काफ़ी पैसे वहाँ पर ख़र्च कर दिए हैं। आ, ये जो आइस क्यूब मेकर है, अच्छे खासे इसके ना इस तरह से बोल बन जाते हैं आइस क्यूब के। और ये मैंने जो मेटल का ब्रश मंगवाया था इस तरह से कुकर साफ़ करने के लिए यूज़फुल है। ये है कि इसको रेगुलर यूज़ करते रहें, तो क्योंकि इसके बेसिस जो हैं वो मेटल के हैं, तो जो जल जल के काफ़ी हार्ड सा क्रस्ट बन जाता है ना कुकर के ऊपर, तो वो इससे रिमूव हो सकता है अगर इसको रेगुलर यूज़ करते रहेंगे तो। फार्म फूड गई तो वहाँ पर ये हमज़ा मेक के गार्लिक, क्रश गार्लिक और क्रश जिंजर के पैकेट हैं, वन पाउंड ईच है। मैं ये लाई भी हूँ और हांडी में मैंने डाले भी हैं। आ, बहुत यूज़फुल हैं। आगे जैसे बड़ी ईद आ रही है तो ये चीज़ें बड़ी सही रहेंगी कि बजाय कूट के डालने के रेडी टू यूज़ भी यूज़ कर सकते हैं। और ये भिंडी का पैकेट है, आ, ये वन ट्वेंटी या वन थर्टी ईच है, तो ये भी सही है। और ये हमज़ा की चपातियाँ हैं, आ, ये वन ट्वेंटी नाइन है और इसमें ट्वेंटी है। छोटी छोटी सी चपातियाँ हैं, बिल्कुल छोटी छोटी सी ना, जैसे हम घर में पकाते हैं उससे काफ़ी छोटे साइज़ की हैं। सर में दर्द जो है वो अचानक से ही शुरू हो जाता है और अजीब सी सर में दर्द होती है कि मेरी आंखें नहीं खुलती हैं। तो ये चाय कैसर ने ही एक दिन बनाई थी चाय, तो ऐसे ही सर में दर्द हो रही थी तो मैंने ये चाय पी, तो मुझे पेन किलर खाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, तो भी मैं यही चाय पी लेती हूँ। इसमें आ, बड़ी इलायची, लौंग और दालचीनी डालनी है और अपनी मर्ज़ी से चीनी और दूध डाल लें। और मुझे लगता है सर में दर्द हो रही हो तो चीनी वाली चाय पिए ना तो आराम आ जाता है, आजमा के देखिएगा। और सिंपली इसको जो है बॉयल आने तक पका लेना है। चूँकि मैंने इसमें दो टी बैग डाले हैं और चाय की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं है, जब चाय अच्छे से गर्म हुई है तो टी बैग निकाल दिए हैं, वरना इसने चाय के कलर को और ज़्यादा डार्क कर देना है। और इसमें दूध की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं रखनी, आ, पानी ज़्यादा हो दूध कम हो तो ये चाय ज़्यादा अच्छी रहेगी। और एज I said कि इसमें चीनी की क्वांटिटी सही हो, मतलब बहुत ज़्यादा भी ना हो, अमूमन हम फीकी चाय पीते हैं तो उसके अकॉर्डिंग इसमें चीनी थोड़ी सही होनी चाहिए।
और एक दूसरा ट्रिक, अगर चाय अच्छी नहीं लगती तो सर में दर्द हो रहा है तो इस तरह गर्म पानी में पैर डाल के बैठ जाएं। आप यकीन करें आपका सर का दर्द जो है ना वो गायब हो जाएगा। ये मैंने भी कहीं देखा और मैंने इसको आज़माया, ये टोटका भी काम करता है। सर में दर्द हो रही है, मेरे पास तो ये फुट स्पा है, लेकिन आप किसी बकेट में या टब में पानी डालकर, गर्म पानी हो ना, पैर डालें तो पता चले कि पानी गर्म है, बैठ जाएं तो सर में दर्द जो है वो जल्दी से ख़त्म हो सकता है। बहुत यूज़फुल है ये भी। ये पालक मैं फार्म फूड से ही लेकर आई थी, फ्रोज़न है, आ, तो मैंने पका कर देखी कि कैसी पकती है, अच्छी पालक बनी है। और साथ इसमें मैंने ये मेथी डाली है, ये पाकिस्तानी ग्रोसरी शॉप से मिल जाती है, जुलेखा मेक की है और ये मेथी भी अच्छी है। और ये देखें दो जो क्यूब्स हैं मैंने मेथी की डाली हैं और काफ़ी ज़्यादा इसमें पालक है। तो ये आलू पालक मैंने बनाकर देखी। कोई इस तरह नई चीज़ लाएँ तो उसको पका कर हम देखते हैं कि सही है भी कि नहीं है, कि दोबारा भी हम उसको ला सकते हैं ना। तो ये काफ़ी अच्छी मेथी पालक बनी। गर्मी ने किस किस की नाक में दम कर दिया हुआ है और कौन कौन चाहता है कि वेदर चेंज हो जाए, जो कि अब चेंज हो चुका है। काफ़ी ज़्यादा गर्मी रही और घर क्योंकि यहाँ पर इस तरह बने हुए हैं ना सर्दी के हिसाब से, तो घर के अंदर लगती है गर्मी। यहाँ बाहर इस तरह बैठ जाए, हालांकि धूप है लेकिन क्योंकि ये अम्ब्रेला के अंदर बैठे ना, अम्ब्रेला लगी हुई है इसके नीचे बैठ जाए तो हवा ठंडी महसूस होती है। खैर अभी बारिश जो है वो शुरू हो चुकी है और बारिश के मौसम में इस तरह के नाश्ते अच्छे लगते हैं। हलवा पूड़ी का नाश्ता जो है वो वीकेंड पर बनाया। अभी मैं यहाँ पर बटर चिकन बना रही हूँ। ये देखें, ये वही जिंजर गार्लिक है जो मैं लेकर आई हूँ। तकरीबन वन थर्ड कप मैंने योगर्ट लिया है और इसमें जिंजर गार्लिक डालकर इसको मैंने ग्राइंड कर लेना है। ये मैंने चिकन को मैरिनेट करना है बटर चिकन के लिए, तो जिंजर गार्लिक अलग से कूटने की बजाय मैंने योगर्ट में ही डाल दिया है। ज़ीरा, सूखा धनिया और लाल मिर्चें, नमक, गरम मसाला और थोड़ी सी हल्दी इसमें डाल दी है और ये एक तरह से मैरिनेशन तैयार करनी है। इसमें अभी एक किलो बोनलेस चिकन जो है वो डाल दूंगी और थोड़ा सा डीप ऑरेंज कलर डालना है क्योंकि आज जो बटर चिकन है उसका रंग थोड़ा सा चिकन टिक्के जैसा होना चाहिए। और ये किलो बोनलेस चिकन है, चाहें तो होल चिकन के भी बना सकते हैं। और इसको मैरिनेट करके मैंने फ्रिज में रख दिया था। ओवरनाइट बेस्ट है, इसको फ्रिज में रखें। तो मैंने इसको ओवरनाइट ही फ्रिज में रखा ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो।
चूँकि गर्मियों का मौसम है तो चीज़ केक जो है नो बेक चीज़ केक बहुत ही अच्छे लगते हैं। आज मैं no bake strawberry cheese cake बना रही हूँ। ये फ्रोज़न स्ट्रॉबेरीज़ हैं और मैंने खुद ही फ्रीज़ की हुई हैं ना। एक तो फ्रोज़न मिल भी जाती हैं, ये मैं लाई थी तो मैंने फ्रीज़ कर दी और थोड़ी सी इसमें चीनी डाली है, नमक डालकर इसकी एक तरह से हमने सॉस तैयार कर लेनी है। यहाँ पर डाइजेस्टिव बिस्किट का एक पूरा पैकेट है जो कि यहाँ मिनी चॉपर में मैं चॉप कर लूँगी। I think मुझसे किसी ने पूछा था कि इस वाले मिनी चॉपर में शामी कबाब का मिक्सचर मिक्स हो सकता है। वैसे तो हो ही जाएगा, लेकिन आपको घंटों लग जाएंगे क्योंकि क्वांटिटी इसमें थोड़ी सी आती है ना। तो ये केनवुड का है, जबकि केनवुड का बड़ा जो फूड प्रोसेसर है और उसमें मैं ज़्यादातर करती हूँ। Whole packet of digestive biscuit का मैंने चॉपर में इस तरह से चॉप कर लिया है और ये बटर जो है ये मैंने थोड़ा डाला है, जितना बटर लिया है I think ये हंड्रेड ग्राम होगा और तकरीबन डेढ़ से दो सौ ग्राम बटर जो है वो इतने बिस्किट के लिए काफ़ी होना चाहिए था। बटर की क्वांटिटी मैंने थोड़ी रखी। अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करें तो बटर जो है डेढ़ से दो सौ ग्राम चाहिए और एक फुल पैकेट मैंने लिया है डाइजेस्टिव बिस्किट का। और देखें ये जो ट्रे है मैं इसी में बना रही हूँ। और इस तरह की baking के लिए ट्रे बेक जो है वैसे भी बेक हो जाते हैं, लेकिन ये थोड़ा इजी रहता है, ज़रा खपना नहीं पड़ता। दूसरी तरफ जो स्ट्रॉबेरीज़ हैं वो अच्छे से जब गल गई हैं तो पोटैटो मैशर से अच्छे से इसको मैश किया है, गाढ़ी सी इसकी थिक सी सॉस बन जाएगी। फिर इसको एक बॉल में निकाल कर, जी हाँ, रूम टेम्परेचर पे रखना है, ठंडा हो जाए तो उसको फ्रिज में रख दें। इस तरह के दो टब मैंने लिए हैं क्रीम चीज़ के और एक मैंने फुल बॉटल ली थी डबल क्रीम की, यानी कि एक कप डबल क्रीम ली है और इस तरह के दो टब मैंने लिए हैं क्रीम चीज़ के और इनको अच्छे से मिक्स करना है। और आइसिंग शुगर इसमें चार से पाँच टेबल स्पून डाल देनी है। पहले डबल क्रीम डालकर उसको थोड़ा स्टिफ पीक तक मैंने मिक्स किया और फिर उसमें मैंने क्रीम चीज़ डाल दी और फिर इसमें आइसिंग शुगर डाल दी। अमूमन मैं आइसिंग जो क्रीम चीज़ है उसको अलग से और डबल क्रीम को अलग से विप करती हूँ। तो आज मैंने डबल क्रीम को पहले विप किया, थोड़ी सी स्टिफ कंसिस्टेंसी हुई तो फिर उसमें क्रीम चीज़ डाल दी तो थोड़ा टाइम बच जाएगा। डबल क्रीम को पहले थोड़ा सा विप करना है, फिर क्रीम चीज़ डालनी है। तो लिक्विड फॉर्म में डबल क्रीम में क्रीम चीज़ डाल दी तो उसको मिक्स होने में बहुत टाइम लगेगा। और तकरीबन अपने अंदाजे से ही स्ट्रॉबेरीज़ ले सकते हैं। एक पूरा पैकेट था जो मैंने स्मॉल चंक्स में इसको काटा है और किचन पेपर पर इसको लाजमी बिछा कर अच्छे से ड्राई कर लेना है ताकि ये थोड़ी सी सूख जाए, वरना वेट इसमें डालें तो ये इस लिक्विड को जो है क्रीम चीज़ को डबल क्रीम के मिक्सचर को थोड़ा वाटरी सा कर देंगी। और ये मिक्सचर जो है मैंने बिस्किट के क्रम तैयार किए थे ट्रे में, उसके ऊपर बिछा देना है और अच्छे से इसको लेवल कर देंगे।
वैसे ये यहाँ तक तैयार है no bake strawberry cheese cake जो है यहाँ तक तैयार है। इसके ऊपर स्ट्रॉबेरी सॉस जो बनाई है वो डाल दें, लेकिन ये ready to use whip cream है तो ये इसके ऊपर मैं अच्छे से थोड़ा सा डेकोरेट कर दूंगी। और ये आपने तब करनी है जब आपने इसको सर्व करना है, पहले करके रख देंगे तो इसकी जो शेप है वो ख़राब हो जाएगी, क्योंकि ये व्हिप क्रीम है तो फ्रिज में रखने से ये थोड़ी फ्लैट सी हो जाएगी। और अभी मैं बटर चिकन बना रही हूँ। प्याज को इस हद तक ब्राउन किया है, तीन से चार टमाटर इसमें डाले हैं, ज़ीरा, सूखा धनिया, थोड़ी सी लाल मिर्चें और थोड़ा सा ही नमक डालना है। बहुत ज़्यादा मसाले इसमें इसीलिए नहीं डालने कि हमने सारे मसाले पहले चिकन मैरिनेट करते हुए डाल दिए हैं। वन थर्ड कप योगर्ट का, पंद्रह से बीस बादाम और चार से पाँच टेबल स्पून इसमें डबल क्रीम के डाले हैं। डबल क्रीम आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और एक पेस्ट तक इनको ग्राइंड कर लेना है ताकि बादाम अच्छे से ग्राइंड हो जाए। और ये मिक्सचर अब जो मसाला है इसमें डाल देना है, थोड़ा सा इसको मिक्स करेंगे और फिर एक ब्लेंडर से, हैंड ब्लेंडर से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। ये जो एक तरह से ग्रेवी मैंने बनाई है ये मैंने एक दिन पहले शाम को बनाकर रख ली थी। इसको अब भून लेना है अच्छे से और फिर इसको मैंने एक बोल में निकाल के रख लिया था। आ, थोड़ी सी इसमें मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। तो ये स्टेप आप एक दिन पहले भी कर सकते हैं। मैंने नेक्स्ट डे दोपहर को बटर चिकन बनाना था तो जो चिकन है उसको मैंने मैरिनेट करके रख दिया और ये जो सॉस है ये मैंने बना कर रख। और अभी नेक्स्ट डे दोपहर को जब मैं पकाने लगी थी सालन तो जो चिकन मैरिनेट किया था उसको एक इस तरह पैन में मैंने पका लिया, अच्छे से गल गया जब, तो जो सॉस मैंने तैयार की हुई थी वो इसमें डाल देनी है, बजाय इसके कि सॉस अलग से पकाएं और फिर इसमें डालें। तो सॉस एक दिन पहले बनाकर, ग्रेवी है ना एक तरह से ये, तो सॉस भी कह सकते हैं इसको, लेकिन बेटर है ग्रेवी ही। तो ये इसमें डाल के इसको मिक्स कर देना है तो बटर चिकन जो है वो तैयार हो जाएगा। और चूँकि ये बटर चिकन चिकन है तो इसमें बटर की क्वांटिटी थोड़ी सही होनी चाहिए, तभी इसका फ्लेवर जो है वो ज़्यादा मज़े का बनता है। और थोड़ी सी इसमें चीनी लाजमी डालनी है, वरना इसका फ्लेवर जो है वो कहीं कम ही रहेगा, क्योंकि चीनी जो है वो उसके फ्लेवर को वेल बैलेंस करती है। और थोड़ा सा लेमन स्क्वीज़ किया है, ये ऑप्शनल है, चाहे तो मत डालें। और बटर देखें मैंने इसमें तकरीबन हंड्रेड ग्राम से डेढ़ सौ ग्राम तक डाला होगा, क्योंकि बटर चिकन है तो बटर तो लाजमी ही डालना चाहिए। ईमान का ट्रिप बुक हुआ था बार्सिलोना का, लास्ट ईयर अगस्त सितंबर में ही बुक हुआ था, तो इस साल इसने जाना था, तो आखिर वो दिन भी आ गया जब इसने जाना है। तो स्कूल के साथ गई है, सिर्फ इसी की क्लास के चंद एक स्टूडेंट जो हैं वही सिलेक्ट हुए थे जाने के लिए। एक तो होता है ना कि ट्रिप स्कूल का है जिसकी मर्ज़ी चला जाए, तो कुछ एक स्टूडेंट्स को ही अपॉर्चुनिटी थी कि वो जा सकते हैं। Imaan was one of them.
तो ईमान अपने स्कूल के साथ बार्सिलोना गई है। रात को तकरीबन ढाई बजे इन्होंने ग्लासगो से एडनबरा जाना था, फिर कैसर इसको छोड़ के आए तो हम आकर सो गए। तो सुबह जब तक हम उठे तो ये बार्सिलोना पहुंच चुकी हुई थी। प्राइमरी स्कूल में भी थी तो इनका एक ट्रिप बुक हुआ था, उस वक्त कोरोना शुरू हो गया था तो वो ट्रिप इनका कैंसिल हो गया। तो ये बच्चों को स्कूल में लेकर जाते हैं ट्रिप पर, तो ये पहली दफ़ा जो है स्कूल के ट्रिप के साथ गई है। तो बस यहीं तक है ये आज का भी व्लॉग। उम्मीद है आपको अच्छा लगा हो। थम्स अप बटन लाजमी प्रेस किया करें। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।